हेलो दोस्तों, welcome to my channel DG Tech. आज हम डिस्कस करेंगे dehumidifier selection कैसे किया जाता है, dehumidifier की कैपेसिटी कैसे कैलकुलेट की जाती है। तो चलिए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। तो आप जैसा स्क्रीन पर देख सकते हैं, ये एक शीट है, इसमें बेसिक जो डेटा लगेगा वो हमें फिल करना है। ओके, तो ये जो है सबसे पहले रूम टेम्परेचर, तो रूम टेम्परेचर जो हम ले रहे हैं वो 30 डिग्री सेल्सियस ले रहे हैं। ओके, 30 डिग्री सेल्सियस ले रहे हैं हम रूम टेम्परेचर। तो ये डिग्री सेल्सियस में है, तो यहाँ आप रूम टेम्परेचर फिल कर लीजिए जो भी आपका रूम टेम्परेचर आपको रखना है। ओके, then है रूम साइज, तो रूम साइज हमको मीटर में फिल करनी है, तो हम रूम की जो लेंथ है वो ले रहे हैं 5 मीटर। Then इसके बाद नेक्स्ट है रूम की विड्थ, तो रूम की विड्थ जो हम फिल कर रहे हैं वो 5 मीटर ले रहे हैं। ओके, then room की हाइट यहाँ आपको फिल करनी है, तो रूम की हाइट जो हम ले रहे हैं वो 3 मीटर्स ले रहे हैं। ओके, then हमको यहाँ पर कैलकुलेट होके रूम का वॉल्यूम मिलेगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा रूम का वॉल्यूम जो आ गया है वो 75 मीटर क्यूब आ गया है, ठीक है ना। Then जो हमारी रूम की प्रेजेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी है वो 70% है। ओके, रूम की जो प्रेजेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी है वो 70% है। और जो हमें जो रूम की relative humidity relative humidity maintain करनी है वो हमें 50% मेंटेन करनी है। आपकी जो रिक्वायरमेंट है आप वो यहाँ फिल कर सकते हैं। ओके, तो हमें जो मेंटेन करनी है वो 50% रिलेटिव ह्यूमिडिटी मेंटेन करनी है, ठीक है। नेक्स्ट हमको इसके बाद एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी मालूम करना है। तो प्रेजेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो है हमारी 70% है एंड जो रूम टेम्परेचर है वो 30 डिग्री सेल्सियस है। तो इस, इस बेसिस पे हमको एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी पता करना है। तो ये एक चार्ट है जिसमें आप देख सकते हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी है एंड ये टेम्परेचर है। आपको एग्जैक्ट वैल्यू अगर चाहिए तो आप रिलेटिव ह्यूमिडिटी और टेम्परेचर की वैल्यू साइकोमेट्रिक चार्ट के जो भी सॉफ्टवेयर होते हैं जैसे कैरियर या फिर ट्रेन, वो आप यूज कर सकते हैं। ओके, तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो है हमारा इनिशियली वो 70% है एंड जो टेम्परेचर है रूम का वो 30 डिग्री सेल्सियस है। तो 30 डिग्री सेल्सियस पे एंड 70% रिलेटिव ह्यूमिडिटी पे हमें वैल्यू मिलती है 21.3। ओके, ये जो नीचे वाली वैल्यू है ये ड्यू पॉइंट टेम्परेचर की है। हमें एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी की चाहिए तो ये ऊपर वाली जो है 21.3। तो 70% relative humidity and 30 degree Celsius पे हमें जो वैल्यू मिली है वो 21.3 मिली है। Okay, then next desire relative humidity हमारा 50% है एंड रूम टेम्परेचर 30 है। तो 50% relative humidity and 30 degree Celsius temperature पे हमें जो वैल्यू मिलती है एब्सोल्यूट ह्यूमिडिटी की वो 15.2 मिलती है। तो हमें यहाँ 15.2 फिल कर लेना है, ठीक है ना। जस्ट इतना ही फिल करना है तो हमारा पूरा डेटा आ जाता है। तो मैं आपको इसका बेसिक फॉर्मूले बता देता हूँ।
हमने यहाँ तक तो पता कर लिया है कैसे करना है। देन हमें नेक्स्ट है डिफरेंस बिटवीन टू एंड थ्री, जो इक्वेशन है two and three, absolute humidity at present relative humidity and absolute humidity at desire relative humidity. तो इनका जो डिफरेंस है 21.3 माइनस 15.2, तो हमें वैल्यू मिल गई है 6.1। Okay, then next multiply equation 1 and 4। 1 जो है रूम का वॉल्यूम है एंड 4 जो है हमें इनका जो डिफरेंस मिला है ये 6.1, इसको मल्टीप्लाई करने पर हमें वैल्यू मिली है 457.5 ग्राम पर आवर। ओके, देन हमने इसको कन्वर्ट किया है केजी पर डे में। इस वैल्यू को आप divided by 1000 and multiply by 24 करेंगे तो आपको वैल्यू मिलेगा केजी पर डे में। जो हमारे dehumidifier की कैपेसिटी है 10.98 केजी पर डे। जनरली जो dehumidifier की कैपेसिटी है वो पिंट्स पर डे में पता की जाती है और यही हमको लगती है कैलकुलेशन में या फिर dehumidifier selection में। तो इस वैल्यू को आप 2.1133 से मल्टीप्लाई करोगे तो आपको वैल्यू मिलेगा पिंट्स पर डे में, जो हमें मिली है 23.20 पिंट्स पर आवर। तो इस तरह जो है dehumidifier selection किया जाता है और ये बेसिक इसके फॉर्मूले हैं। ओके, ये अब मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि जो है एक इंस्टेंट आपको dehumidifier selection करना है तो उस वो कैसे किया जाता है बिना कैलकुलेशन के। तो ये जनरली दो हमने जो है सोर्सेस के टेबल्स लिए हैं। ये है source association of home appliances manufacturer A H A M. Okay, तो आपको यहाँ से डायरेक्ट जो है आपका dehumidifier का सिलेक्शन आप कर सकते हैं। ये रूल ऑफ थंब की बेसिस पे आप कर सकते हैं। ओके, तो जैसा कि अगर आपका एरिया है 1000 स्क्वायर फीट और आपका जो रूम है वो वेरी डैम्प है तो आपको 17 पिंट्स पर डे का dehumidifier सेलेक्ट करना पड़ेगा। या फिर आपका रूम का एरिया है twenty two five double zero square feet और आपका जो एरिया है वो एक्सट्रीमली वेट है तो आपको जो है 44 पिंट्स पर डे वाला dehumidifier सेलेक्ट करना पड़ेगा। उसी तरह दूसरे सोर्स का हमने डेटा लिया है, आप ये भी यूज कर सकते हैं।